Subscribe our channel MT Medi Tube, one step learn of advanced medical knowledge. नमस्कार दोस्तों, welcome friends, MT Medi Tube के इस मेडिकल चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे एक बहुत ही रियार मेडिसिन्स के बारे में जो कि linezolid एंटीबायोटिक होता है। आज जानेंगे क्यों इसको रिजर्व एंटीबायोटिक कहा जाता है, इसके काम क्या-क्या है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है इसको लेने के बाद, लेकिन डॉक्टर द्वारा क्यों कम प्रेस्क्राइब किया जाता है, रेयर प्रेस्क्राइब किया जाता है और किन किन काम में यूज होता है। सबसे लास्ट में जानेंगे इसको ज़्यादा लेने के बाद प्रॉब्लम क्या हो सकता है, ये डॉक्टर ये डॉक्टर के सुपरविज़न में ही क्यों दिया जाता है, सब कुछ आज पूरी डिटेल्स में जानेंगे। लास्ट तक बने रहिए, पूरी वीडियो देखिए, स्किप मत कीजिए, पूरी जानकारी लीजिए क्योंकि आधा अधूरा जानकारी जानलेवा भी हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज बात करेंगे linezolid tablet के बारे में, जो कि मेरे पास एक brand name है Lizoforce. ये दिखा के मैं रिव्यू करता हूँ, जो कि हर linezolid का रिव्यू एक ही होगा। चलिए जान लेते हैं पहले linezolid किन किन फॉर्म में, किन किन स्ट्रेंथ में मार्केट में मिल जाता है। ये तो हंड्रेड, थ्री हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड के फॉर्म में मिल जाता है मार्केट में। कैप्सूल, सिरप और इंजेक्शन के फॉर्म में भी मिल जाता है, परंतु आज टैबलेट के बारे में ही बात करेंगे। हंड्रेड डी टी जो आता है वो बच्चों के लिए आता है, थ्री हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड एडल्ट के लिए आता है। डॉक्टर रोग का सीवियरिटी और रोगी का एज देख के ये डोज निर्धारण करता है। सबसे पहले इसका प्राइस जानेंगे। दोस्तों, price brand to brand and time के साथ साथ अपडेट होता रहता है। ये जो आप मान के चलिए तीस से लगाकर पचास रुपया के बीच में हर टैबलेट आपको मार्केट में मिल जाएगा। जान लेंगे ये किन किन नामों में, किन किन ब्रांड नामों में मार्केट में मिल जाएगा। Linezolid मिल जाएगा, Lizoforce, Linox, Zivox, Linospan, ऐसे ही बहुत सारा पॉपुलर नाम है। एक से दूसरे ब्रांड में सब्सटीट्यूट किया जा सकता है, जिनके ओरिजिनल जो कंटेंट्स होगा वो linezolid ही होगा। काम सब एक ही करता है। चलिए जान लेंगे ये किन किन कामों में डॉक्टर द्वारा यूज लिया जाता है। दोस्तों, ये सबसे ज़्यादा यूज लिया जाता है। ये gram positive बैक्टीरिया को नष्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा यूज होता है। gram positive bacterial growth को रोकता है, दूसरे कोई एंटीबायोटिक कर नहीं पाता, उन सब बैक्टीरिया उन सब एंटीबायोटिक से रेजिस्टेंट हो गए हो तभी ये चलाया जाता है, इसीलिए इसको रिजर्व एंटीबायोटिक भी कहा जाता है।
अब जान लेंगे डॉक्टर इसको किन किन चीज़ों में यूज लिया जाता है। पेनिसिलिन का ग्रुप के कोई भी दवा से अब एलर्जिक हो गए हो, रेसिस्टेंट हो गए हो, तब आपको Pneumonia ठीक नहीं हो रहा हो, उनमें सबसे लास्ट में ये दवा प्रेस्क्राइब किया जाता है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखा गया है। क्रॉनिक और सीवियर इन्फेक्शन में चेस्ट की इनमें ये बहुत ही ज़्यादा यूज किया जाता है। आपका आँखों में जब इन्फेक्शन हो गया हो, आँखों में धुंधलापन देखा गया हो, आँखों में इन्फेक्शन हो गया, उसमें ये बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। स्किन इन्फेक्शन में जिनके सीवियर इन्फेक्शन हो गए हो स्किन में, दूसरे कोई दवा से कम नहीं रहा हो, ये एंटीबायोटिक चलाया जाता है जिनमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा देखा गया है। बोन का इन्फेक्शन में भी ये बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है। हार्ट का इन्फेक्शन हो गया हो, उनमें हार्ट का वाल्व में कोई इन्फेक्शन रहा हो, डॉक्टर द्वारा देखा गया हो, उनमें डॉक्टर द्वारा इसको बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ट्यूबरकुलोसिस के मामलों में भी ट्यूबरकुलोसिस को की जान को ख़त्म करने के लिए ये एंटीबायोटिक बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है। डायबिटिक फुट नाम के एक बीमारी हो जिनमें अल्सर हो जाते हो पा पाँव में, बाद में वो बढ़ के पा आपके पाँव को काटना भी पड़ सकता है, वो घाव सुखाने के लिए ये एंटीबायोटिक बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है। मेनिनजाइटिस बोल के एक बीमारी है, उसमें बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है। यूटीआई इन्फेक्शन में जिनके कैथेटर लगा हो, उनमें इन्फेक्शन हो गया हो यूटीआई का, यूरिनरी ट्रैक्ट का कोई भी इन्फेक्शन हो गया हो, उसमें ये बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है। और कोई भी इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन के लिए gram positive bacteria के कारण से इंटेस्टाइनल कोई भी इन्फेक्शन हो गया हो, उसमें ठीक करने के लिए ये बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है। कोई भी मेडिसिन के कंटेंट्स से कोई एलर्जिक हो गया हो और रेसिस्टेंट हो गया हो, वो उस दौरान जो इन्फेक्शन होता है उसको ख़त्म करने के लिए linezolid tablet बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये बहुत ही अच्छा सा काम करता है। पेनिसिलिन और सेफालेक्सिन ग्रुप के एंटीबायोटिक से एलर्जिक हो गया हो, जिसमें बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया हो, ये ज़्यादा दिन लेने के बाद ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब किया जाता है। आगे बढ़ते हुए आप जान लेंगे इसके डोज क्या हो सकता है। दोस्तों, रोग का सीवियरिटी और रोगी का एज देख के डॉक्टर डोज निर्धारण करता है। फिर भी जो एडल्ट के लिए रिकमेंडेड डोज है वो आप हर दिन एक ले सकते हो, वो भी डॉक्टर के सुपरविज़न में ही लेना होगा। हॉस्पिटल्स के लिए और डॉक्टर क्लिनिक के लिए बहुत यूज होता है, ये खुद से ना ले, डॉक्टर के सलाह से ही ले। आगे बढ़ते हुए जान लेंगे इसको लेने के बाद साइड इफेक्ट क्या हो सकता है। सबसे लास्ट में जानेंगे इसको ज़्यादा दिन क्यों लिया नहीं जा सकता। ये side effect हो सकता है आपको डायरिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकता है, टेस्ट में थोड़ा सा चेंज आ सकता है, वेजाइनल कैंडिडास बोल के एक महिलाओं में प्रॉब्लम देखा गया है, वो ज़्यादा दिन लेने से हो जाएगा। एब्डोमिनल में पेन रख सकता है, यानी आपका पेट में दर्द रह सकता है, स्टोमक अपसेट रह सकता है। ऐसे ही साइड इफेक्ट देखा गया है। जब भी आपका कोई अनडिजायरेबल साइड इफेक्ट मिले आप मेडिसिन को बंद कर दीजिए और आपका डॉक्टर से मिलिए जो कि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सके। दोस्तों आगे जान लेते हैं ये प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर में सेफ़ है कि नहीं है। हाँ दोस्तों, ये प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर में डॉक्टर उनके नीड के अकॉर्डिंग प्रेस्क्राइब लेते हैं, इसको प्रेस्क्राइब लिया जा सकता है। लेकिन जो लोग अल्कोहल के सेवन करते हो उन पे ये दिया नहीं जा सकता। और एक सावधानी है, इसको लेने के बाद ये खट्टा मीठा जाती है, ऐसे अचार टाइप्स के कोई खाना नहीं खाना चाहिए, इसमें खराब प्रभाव भी दे सकता है। दोस्तों आगे बढ़ते हुए जान लेंगे ये ज़्यादा दिन क्यों नहीं लिया जा सकता। ये चार से लगाकर दस दिन तक डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। डॉक्टर रोग का सीवियरिटी देखते हैं, उसके बाद ही प्रिस्क्राइब करते हैं। ये मरीज का प्रॉब्लम कोई भी था, वो इस मेडिसिन ले लेने से वो ठीक हो गए हो, उसके बाद वापस से ये प्रॉब्लम आया, आप खुद से जाके मेडिकल स्टोर में ये दवा खरीद के ले लिया, उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। ये ज़्यादा दिन ले लेने से आपका एनीमिया भी हो सकता है, डब्ल्यूबीसी जो काउंट होता है ब्लड का वो बहुत ज़्यादा कम हो सकता है, प्लेटलेट काउंट में भी चेंजेस आ सकता है। थोड़ा सा थ्रोम्बोसिस नाम की एक बीमारी होता है जिन्हें खून के धब्बे हो जाते हो, वो भी हो जाता है। कहीं पर भी काट हो जाने से ब्लड बंद नहीं होता। ऑप्टिक न्यूरोपैथी नाम के एक आँखों का प्रॉब्लम आ सकता है जिसमें आप अंधे भी हो सकते हो। इसीलिए ये मेडिसिन कुछ दिन लेने के बाद ये डॉक्टर द्वारा आँखों का और खूनों खून का जांच करवाया जाता है। दोस्तों ये कुछ था linezolid tablet के बारे में, जिसके use dose side effect complete information मैंने छोटा सा इंट्रो के साथ बताया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे ही ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।